कि अधिए पिर हमें लोग फिल होता है हम एनरजेटिक उतना नहीं रह पाते तो थोड़ी बहुत तो प्री प्रेपरेशन है और थोड़ी बहुत तैयारिया है जो कीचन के लिए हूँ या चाहे हम के लिए हूँ रखते हैं तो बहुत सारा हमारा टाइम भी बचता है और हम एक हेल्दी लाइफस्टाल और एनरजेटिक पूरा दिन फिल काते हैं तो एसी सारी टिप्स एन हैक्स में आज आज आपके साथ शेयर करूंगी और मुझे पता है इंडिया में कब से बह आज के वीडियो में हम फिप्टिन प्लास हम समर हैक जानेंगे तो यहां पर आप देख सकते हो कोई भी सीजन में आप दाहीं जमाने के लिए रखते हो तो इस तरह के मिट्टी के बरतन में रखो तो क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा पानी है वो ये बरतन जो उसी तरह आप देख सकते हैं कि समर के सिजन में क्या रेता है कि आम की भी सीजन रहती है तो यहां पर दोपेर को आम neighborा तो आम रस बच्चा था तो इसमें से हम आम का च्यूस बना देंगे पस milk aid कर दिया है वो furry aid कर दी है वो blend कर दिया है वो रियक अच्छा से सट्रिंक हमारा पंके रेडी हो गया है उपर से बर्फियार डाल सकते हो बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है उसी तरह गर्मी में क्या रहता है कीडी चिटिया या जो मच्छर वगेरा जादा रहते हैं तो उसको दूर करने के लिए तेजपत्ता लिया है यहाँ पर पुर ले लिया है यह मिट्टी का बरतन ल बता है कपुर जलाने से जो भी नेगेटिव एनरजी है वो पतो चली जाती है साथ में कीडे मकोडे वर जो भी मच्छर है वो भी चले जाएंगे उसी तरह से सीजनल फ्रूट खाना कोई भी सीजन में बहुती इंपोर्टन्ट है तो चाहे वाटर मेलन हो स्वीट मेलन हो इ यहां पर कटा हुआ रहता है तो बच्चे भी खाते हैं हम भी आते जाते खाते रहते वरना हम पो आलस आ जाती है कोई भी फ्रूट्स वगेरा कट करने में और खाने में तो यहां पर में क्या करती हूं एक रूटिन बना लेती हूं कि जिसे कि यह कट करके रखो और एक बा निजनागे मैं अच्छे से मिक्स कर देना ध की कोफी बनां लेने है जब कोफी बनानी है वह तो क्यूब निकालना है दूध है आपको पसंद हो तो जीनि करनी है पर parl us ungef कर देना है वह इंस्टंट आपकी कोॉट कोफी बनके तयार हो यहां पर में cold coffee में vanilla ice cream भी डालती हूं, बहुत ही अच्छा लगता है, मेरे बच्चों को भी wellin ice cream डाली हुई cold coffee अच्छी लगती है, तो जो भी preparation करके समन में रखते हैं, तो पहुत सारा हमारा time तो बचता ही है, साथ हो साथ हमें जो भी low fill होता है, energy कम रहती है, वो सारे हैं, आए हुआ हए जो जो कम्या रहती है । इस तरह के fruits काने में ज्धा पानी पीने से या इस तरह के जो भी öğa liquidי चीजे क्हाने से वो यह कम्या पूरी हो जाती है, तो स्जितना हो सकते, आपको पानी ज्यादा पीना चाहिए, लिक्वीड जो है आपको ज्यादा कंस्यूम करन चाहिए और आप देख सकते हो कितनी अच्छी सी जाग वाली कोफी हमारी पनके रेडी हो गई है उसी तरह से यहां पर में दो हेक्स बताऊंगी तो यहां पर आप देख सकते हो कि हमें मेरे पास ब्लेक आउट कर्टेन है क्योंकि मैं युए में रहती हूँ तो पूरा ही सीज में खाली गर्मी रहती है और 3-4 महिना खाली विंटर का सीजन रहता है तो मैंने ब्लेक आउट कर्टेन पसंद किये है तो ब्लेक आउट कर्टेन को क्या है कि सुबह सुबह आपको खोल देने है और फिर दूप जब आ जाती है तो कर्टेन को बंद कर देना है और फिर शाम परड़े भी रखो बीच में और और साइड में इस तरह के डार्क वाले परड़े भी रखो यहां पर मेरा ज्यादा डार्क वाला मेंस के ज्यादा कपड़ा गाड़ा नहीं था थिक वाला नहीं था तो बीच में मैंने क्या किया है इसके पीछे लाइनिंग लगाती है जिसे क तो यहां पर सापोता की आप देख सकते हैं मेरे पास यह फ्रूट ब्लंड से तो यहां पर आपको कुछ भी नहीं करना अलग-अलग फ्रूट के फ्लेवर के मिल जाती है पल्प होता है बस आपको निकाल लेना है दूद्ध डालना है और इतना मिठा रहता है कि आपको इसमे दूद्ध के सिवा कुछ भी नहीं डालना होगा और फ्रीजन में रहता है तो आपको आइस क्यूब भी नहीं डालनी पड़ती और यहां पर में काम जरूर ही कर लेती हूं और वो है निम्बू पानी निम्बू पानी में क्या रहता है कि सुगर को पिगलाना बहुती यहां पर देख सकते हो हमारा जो सुगर है गल चुकी है उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे वर फिर जो यह जो लेमन का जूसे वो इसमें एड कर देंगे वर ना आप खाली सुगर की चास्नी बना कर भी रख सकते हो आपको जो लेमन का जूस नहीं डालना हो तो न यहां पर यह दोनों मिक्स करके मैं रखती हूं और फिर फ्रीज में स्टोर कर देती हूं जब भी मुझे कोई भी शिकन जी या फिर कोई भी निम्बू पानी वगेरा पीना रहता है तो मैं चल्दी से बना लेती हूं तो इसके लिए मैं क्या करती हूं पूदीना डाला चा पीना हो तो हम क्या कर सकते हैं कि बस हमें पानी लेना है वो चासनी लेनी है और दो क्यूबिस के डाल देने है और आपका सर बंती इस्टेंट बंढ जाएगा और कोई भी बना सकता है बच्चे भी बना सकते हैं जब भार से कोई भी अस्बंद वगेरा बच्चे वगेरा ब पेस्ट ओफशन है मेरे ख्याल से उसी तरह गर्मी में ज्यादा बर्ख ज़रूरत रहती है और कभी-कभी क्या रहता है जितना भी फ्रीजर बड़ा हो तो भी बर्फ कम हो पड़ती है तो मैं क्या करती हूं एक्ष्ट्रा जो भी बर्फ निकलती रहती है वो मैं इस तरह के ज तो जो भी हुलन के कपड़े हो गए इस तरह के ब्लैंकेट वगेरा हो गए उसको में अच्छे से वोश करके फिर फॉल्ड करके अच्छे से उसको और्गनाइज करना बहुत ही जरूरी है इसका और गनाइजर भी मैंने बहुत सारे बनाए है अल्रेडी मेरी चैनल पर है तो कि यह वह रख दिया फिर अच्छी सी कोटन की प्रिंटेड वाली जो आँखों को सुकंदे मैंड को सुकंदे वैसी वाली बेट्रीट आपको बिछा देनी है जिसे की जो भी मस्चेर वगेरा हो और जो भी गर्मी वगेरा हो वह अच्छे से कोटन सोक कर ले और यहां पर हम मारा बेड भी तयार हो गया है वो इस तरह की प्रिंटेड बेड शिट मुझे खास तर बहुती अच्छी लगती है उससी चरह हम बनाएंगे सुगर केन का जूस ओपी बीना सुगर केन के हां बिल्कुल सही सुना आपने क्योंकि कभी-कभी क्या रहता है कि खासकर मेरे यहा वेसा नहीं मिलता तो एसा घर पर आपको प्रिगला देना फिर डालनी है वर्फ और इसको ब्लैंड कर लेना एक दम गन्ये का juice जैसा हम बाहर पीता है वेशा ही टेस्ट आता है प्लीज एक बार ट्राइ करना और रिवीव शेर करना गूड थोड़ा जादा ही एड करना और एक बार इसे ट्राइ कर कर जरू देखना है और मेरे साथ रिवीव शेर करना कि या ए आपको असली जो सुगर किन का जीव समपीते हैं बैसा लग रहा है कि नहीं कर जब समर का सीजन रहता है तो गूड हमारे लिए बहुती अच्छा है क्योंकि जो भी गर्मी वगेरा है वो सब हमारी बोडी में जो है जाता है तो वो सब गूड है वो सोक कर लेता है सारे इंग्रिडियन से वेकदम हेल्थी हमने इसमें डाले है और इजी और पिक बन जाता है उसी तरह प्री मिक्स बना के या इस तरह के मसाले को पिसके रखना बहुती जरूरी है गुजराती में लिखा हुआ है सुगर है ए मरी का पाउडर है ब्लेक सॉल्ट और सोल्ट का पाउडर बना के रखती हूँ यह पुना हुआ जीरा है तो इस तरह के थोड़े बहुत मसाले अगर हम तयार करके रखते है तो बहुत सारा हमारा टाइम बचता है जो हम अपने लिए यूज कर सकते उसी तरह से जो यह हर्फ वगेरा आता है वो गर्मियों में जादा दिन तक टिकता नहीं और हम उसको अच्छे से श्टोर नहीं करत तो यहां पर आप चाहो तो वोश कर सकते हो फिर कर देना है अच्छी तरह से स्टोर करना है मैंने बहुत टाइम बताया है कि एक टैट कंटेनर लेना है की चन नेपकिन डालना है अच्छे से कट किया हुआ जो भी हर्ब से वह एड कर देना है उपर फिर से एक टीशू पर है और इस तरह के हर्ब्स आपको बिल्कुल दबाना नहीं है इसी तरह आपको खुला खुला रखना है जिसे की क्या हो कि एक सर्कुलेशन हो और मॉस्चिर ज्यादा बीच बीच में ना लगे परना एक कपत्ती खराब हो जाती है तो उसके कारण सारा ही हर्ब समारा खराब हो जाता है तो जब भी आता है शौप करके ले आता है तुरंत ही में इस तरह से कट करके रख देती हूं तो 15-20 दिन तक ऐसा का इसा ही रहता है उसी तरह पानी पीना बहुत ही जरूरी है गर्मी में तो कभी-कभी हम आलस कर जाते हैं कभी-कभी हम याद नहीं आता तो इस सारी मोटल्स पर के सारी जगह पर जब ज्यादा जहां पर टाइम पास करते हूं वहां पर रख दो तो जो पानी की कमी है आपके सरीर में नहीं होगी पानी पीना भी याद आ जाएगा वर आपका बोडी भी हाइडरेट रहेगा बोडी हाइडरेट और स्कीन हाइडरेट भ का करना भी बहुती जरूरी रहता है, so bye bye, thanks for watching,